अगर आप लोगों की बेटी होती तो आप ऐसा व्यवहार करते क्या? ये भारत की बेटियाँ हैं, आप ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हो?
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, the Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। क्या सरकार अब लोगों का हक छीनना चाहती है? पहले तो अत्याचार होता है उन बेटियों के साथ जो इस देश का नाम रोशन करती हैं, फिर उनको गुमराह किया जाता है और वो दोबारा धरने पर बैठ जाते हैं, फिर उनके धरने को खत्म करने के लिए, समाप्त करने के लिए साजिशें रची जा रही हैं। दिल्ली पुलिस ने जंतर मंतर पर धरना कर रहे पहलवानों के जो वहाँ इकट्ठा हुए हैं उन सबकी बिजली तक कट कर दी है। वहाँ पर अब बिजली नहीं जा रही है और पानी जो लेकर टैंकर जाते हैं उन पानी वालों को भी बाहर ही रोक दिया गया है। यानी बिजली पानी रोक कर एक तानाशाही रवैया सरकार की ओर से अपनाया जा रहा है ताकि वो लोग अपना धरना समाप्त करके घर चले जाएँ। अब ये सवाल पूछा जा रहा है, क्या बृजभूषण शरण सिंह सरकार में है जो वो कानून से भी ऊपर हो गए हैं, वो सरकार से भी ऊपर हो गए, वो सबसे ऊपर हो गए? यानी उन पर कार्रवाई करने की बजाय भारतीय जनता पार्टी की सरकार उनको बचाने के लिए हर हथकंडे अपना रही है। हमारा नहीं बल्कि उन पहलवानों का कहना है। और उन्होंने यह भी कह दिया है कि हम हटेंगे नहीं, हम तब तक यहाँ बैठे रहेंगे जब तक गिरफ्तारी नहीं हो जाएगी, जब तक हम लोगों को न्याय नहीं मिल जाएगा। और पूरा देश इनके समर्थन में खड़ा हुआ है। महिलाओं के सम्मान करने वाली, बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी में किस कदर से खिलाड़ियों का शोषण हुआ है, वो ये तस्वीरें बयां कर रही हैं जो दिखाई दे रही हैं। हम आपको वीडियो दिखाना चाहते हैं जिस वीडियो में बाकायदे वो पहलवान कह रहे हैं कि हम हटेंगे नहीं, कुछ भी करना है कर लो, जितनी तानाशाही रवैया अपनाना अपना लो। एसीपी से भी उनकी बात हुई, उन्होंने भी कहा कि बिजली वहाँ नहीं जाएगी, वहाँ पानी नहीं जाएगा, आप लोग को यहाँ से हटना पड़ेगा। लेकिन पहलवान भी हटने वाले नहीं। जरा बयान सुन लीजिए किस तरह, किस तरह से वो कह रहे हैं कि हम हटेंगे नहीं जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा। सुनिए।
तो कितने अत्याचार कर लो ना, यो आंदोलन तो नहीं चला जब तक न्याय ना मिल जाता। और उन तक बुझ लो पुलिस वाला अगर आप लोग, अगर आप लोगों की बेटी होती तो आप ऐसा ही व्यवहार करते क्या? ये भारत की बेटियाँ हैं, आप ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हो?
तो ये बिजली पानी और आपकी एसीपी से बात हुई तो उन्होंने क्या कहा?
एसीपी ने बोला जो ऐसे ही रहेगा, जो करना कर लो, आ, आप लोगों की मर्जी है, हम वो नहीं करेंगे। बोला धरना आप लोग चलाओ, सड़क पे सो, बिजली काट दी गई है, पानी अंदर नहीं आने दे रहे हैं, हर तरीके से तानाशाह कर रहे हैं। पता नहीं सा कैसा बृजभूषण मुझे लगता है कानून से भी बड़ा हो गया है, जो उसकी हरकत जो हो रही।
मनदीप पुनिया ने बाकायदे वीडियो भी ट्वीट किया है। वीडियो ट्वीट करके दिखाया है, बताया है कि जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों का बिजली पानी दिल्ली पुलिस ने काट दिया है। पुलिस का दबाव है कि अब जगह खाली करो। पहलवानों का कहना है कि जब तक बृजभूषण की गिरफ्तारी नहीं होगी हम हटेंगे नहीं।
ये सीधे तौर पर कहा जा रहा है कि जब तक गिरफ्तारी नहीं तब तक यहाँ से हम हटेंगे नहीं, गिरफ्तारी होगी तभी यहाँ से हम बाहर जाएँगे, नहीं नहीं जाएँगे, ये सीधे तौर पर कहा जा रहा है। तो आप अंदाजा लगाइए किस तरीके से जो है बृजभूषण शरण सिंह जो है वो कानून से भी ऊपर दिखाई दे रहे हैं। आपको तस्वीरें भी दिखाते हैं, वो पहलवान कैसे वहां पर खाना खा रहे हैं, वो पहलवान कैसे वहां पर देखिए मोबाइल टॉर्च की रोशनी में वो वहां पर अपना दिन बिता रहे हैं, मच्छरदानी भी लगी हुई। आप देखिए किस तरीके से ये पहलवान है जिनके साथ मोदी जी नहीं पूरी भारतीय जनता पार्टी फोटो खिंचवाती है, फोटो सेशन करवाती है, और उसके बाद आज की स्थिति क्या हो गई है। आज भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो बोलने को तैयार नहीं है। स्वयं प्रधानमंत्री जी का वक्तव्य भी इस पर नहीं आता है, कोई कुछ भी नहीं बोल रहा है, सब भैया मस्त मौला हैं, सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं, किसी से कोई मतलब नहीं है। हाँ, जब मेडल जीत कर आएंगे तब फोटो खिंचवाएंगे, तब फोटो सेशन होगा, सब कुछ होगा। आज इनका दर्द सुनने वाला कोई नहीं है। बताइए, इनकी, इनका पानी बंद कर दिया गया है, इनकी बिजली बंद कर दी गई है, ये तानाशाही रवैया नहीं तो क्या है? ये सरकार किस तरीके से काम कर रही है, सवाल आ, बहुत पूछा जा रहा है, हर जगह से सवाल उठ रहा है। अब देखिए, जंतर मंतर से पहलवानों को वापस भेजने की ये तैयारी है कि ये यहां से पहलवान वापस चले जाए। दिल्ली पुलिस ने बिजली पानी कनेक्शन का काट दिया है। दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों का प्रदर्शन लगातार जारी है। इस बीच दिल्ली पुलिस ने जंतर मंतर पर बिजली और पानी का कनेक्शन काट दिया है। पहलवानों का कहना है कि पुलिस प्रशासन पानी खाना नहीं लाने दे रही है। गौतम गीतार्जुन उन्होंने भी ट्वीट किया बाकायदे कि बजरंग पुनिया ने देर रात आरोप लगाया है कि दिल्ली पुलिस ने बिजली काट दी और पुलिस प्रशासन यहां पर पानी नहीं लाने दे रही है, खाना नहीं लाने दे रही है। हमने कुछ सामान मंगाया था लेकिन वो उसे यहां पर लाने नहीं दे रही है। पहलवानों ने कहा कि कुछ सामान मंगाया था और पुलिस वाले उनको मार कर भगा रहे हैं। प्रदर्शन कर रहे पहलवानों ने कहा कि ऐसा बर्ताव पुलिस हमारे साथ कर रही है। वो कह रहे हैं कि आपको धरना करना है तो सड़क पर सो जाओ। इनके ऊपर आज ऐसा कौन सा दबाव आ गया है? आज से पहले इतनी दिक्कत नहीं थी, सुप्रीम कोर्ट के दबाव से ही ये हुआ है। बजरंग पुनिया ने कहा कि यहां जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो भारत के बेटे और बेटियां हैं जिन्होंने भारत का नाम रोशन किया है। बजरंग पुनिया ने कहा कि भारत की बेटियों के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए। बता दें कि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने दो एफआईआर दर्ज कर ली है। दिल्ली पुलिस ने पॉक्सो एक्ट के तहत भी कार्रवाई की है। पहलवान इसके बावजूद भी प्रोटेस्ट खत्म करने का नाम नहीं ले रहे हैं। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ पर शिकायत पर कार्रवाई नहीं होने पर पहलवान 23 अप्रैल से जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसमें बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट और साक्षी मलिक समेत कई पहलवान शामिल हैं। पहलवानों का आरोप है कि महिला पहलवानों का यौन शोषण होता है, उनके साथ गलत व्यवहार किया जाता है। इसके साथ ही महासंघ के अध्यक्ष पर तानाशाही और मनमानी करने का भी आरोप लगाया गया है। तो आप समझिए किस तरीके से आरोप पर आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लग रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता पर लग रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपने स्वच्छ छवि को दर्शाने के लिए किस तरीके काम कर रही या आप बखूबी देख पा रहे हैं। लोग हैं, लोगों का रिएक्शन भी इस पर सामने आ रहा है, वो भी जो है इस पर बोल रहे हैं। अविनाश महायास हैं, वो लिखते हैं कि अब बीजेपी से उम्मीद भी क्या की जा सकती है, जब हर जगह से ब्रजभूषण के लिए निराशा हाथ लगी तो टुच्ची हरकत पर उतर आए। समय के चक्कर में सब डूबे हैं, यही जनता एक दिन भाजपा का हुक्का पानी जिंदगी भर के लिए बंद कर देगी। आप समझ रहे हैं किस तरीके से ये न्यू इंडिया की बात हो रही है। एक मीम्स शेयर करते हुए देख रहा है विनोद, ये न्यू इंडिया है। ये बात भी लोगों द्वारा लिखी जा रही है कि देखिए ये न्यू इंडिया है। बहुत ही शर्म की बात है। नदीम राम अली लिखते हैं कि बहुत बड़े शर्म की बात है प्रधानमंत्री जी, और कितना नीचे गिरना बाकी है। थोड़े और गंदे गंदे काम करोगे सीधे पाताल जाओगे, यहाँ नरक है। सीधे तौर पर लोग लिख रहे हैं। राहुल तंवर ने भी इस पर रिएक्ट करते हुए लिखा है कि चौथी पास आदमी बहुत असुरक्षित महसूस कर रहा है, उसे सिर्फ चुनाव का खतरा महसूस हो रहा है। वो किसी हाल में बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसके खिलाफ किसी कोई आवाज भी उठे। सड़क पे सो रहे देश के खिलाड़ियों का हाल चाल लेने तो से तो गया, बिजली पानी कटवा दिया है। ऐसा नीच राजा है इस मुल्क का। यहाँ समझिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में टिप्पणियां की जा रही हैं, जनता कह रही है प्रधानमंत्री जी फोटो तो खिंचवाते हैं बाकायदे, नीरज चोपड़ा जब भाला फेंकते हैं तो फिर कार्यक्रम रखा जाता है, प्रधानमंत्री जी खुद ट्वीट करके बधाइयां देते हैं और कार्यक्रम रख के सबको बुलाते हैं, सब खिलाड़ियों के साथ बातचीत करते हैं, सब होता है। लेकिन आज की डेट में उन खिलाड़ियों का दर्द सुनने प्रधानमंत्री जी गए क्या? प्रधानमंत्री जी ने पूछा क्या कि आपको क्या समस्या है? क्या सिर्फ और सिर्फ मेडल लाकर देश का नाम रोशन करने के वक्त ही फोटो सेशन होगा, उसके बाद उन लोगों को भूल भुला दिया जाएगा, उन लोगों को कोई मतलब नहीं है? ये सवाल बहुत बड़ा है। अविनाश कुमार पटेल लिखते हैं कि दिल्ली पुलिस की तानाशाही नहीं चलेगी, यह भाजपा के इशारों पर काम कर रही है, इसका खामियाजा दिल्ली पुलिस को भुगतना पड़ेगा। ये सुप्रीम कोर्ट की भी अवहेलना है। सीधे तौर पर लोग लिख रहे हैं और रिएक्ट कर रहे हैं किस तरीके से वहां पर स्थितियां बन गई हैं। गुरप्रीत गैरीवालिया ने भी बाकायदे वो जो है तस्वीर साझा की है जिसमें बिजली नहीं है, वहां पर जो है किस स्थिति में वो लोग जो है अपना जीवन बिता रहे हैं। लिखा है देश के लिए मेडल लाने वाले खिलाड़ियों का हाल। तस्वीर भी जरा आप देख लीजिए कि देश के लिए जो मेडल ले आते हैं उनका क्या हाल किया जा रहा है, कैसे उनकी स्थिति बद से बदतर बना दी गई है। वो आज सवाल पूछना पूछना चाह रहे हैं, वो सरकार से सवाल पूछ रहे हैं कि जिनके बल पे आप वोट भी मांग लेते हो, जिनको अपनी पार्टी में शामिल कराने की भी बात करते हो और जिनके साथ फोटो सेशन करते हो, उनको क्यों भूल जाते हो? ये भी बात सीधे तौर पर पूछी गई है, क्यों उनको भुला दिया जा रहा है? ये सवाल बहुत बड़ा है। मोहम्मद आदिल सिद्दीकी भी लिखते हैं कि बेटियां तो बड़ी मासूम हैं, इनको आंसू भी जो मिल जाए तो मुस्कुराती हैं। बेटियां तो बड़ी मासूम है, जज्बाती हैं, एक बेटी हो तो खिल उठता है घर का आंगन, घर वही होता है पर रौनकें बढ़ जाती हैं। मंजर भोपाली का शेर ट्वीट करते हुए ये बातें लोगों द्वारा लिखी जा रही हैं। तो आप समझिए और किस तरीके की स्थितियां बनी हैं और कैसे सरकार तानाशाही रवैया अपना रही है, दिल्ली पुलिस के सहारे किस तरीके से उन उस प्रदर्शन को खत्म किया जा रहा है जो आवाज़ सरकार के एक नुमाइंदे के खिलाफ खड़ी हो रही है, या कह सकते हैं पार्टी के एक नुमाइंदे के खिलाफ खड़ी हो रही है, उसको दबाने की पुरजोर कोशिश हो रही है। तो the Live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।